संस्कृति नमस्कार मित्रों, आज है वर्ष के प्रथम माह का अंतिम रविवार और हम हाजिर हैं संस्कृति समाचार दर्पण के चौंतीसवें अंक के साथ। आइए प्रारंभ करते हैं जानकारियों का सिलसिला। पिछले सप्ताह मंगलवार को बहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह धूमधाम से आयोजित किया गया। विद्यालय परिसर में समस्त शिक्षक शिक्षिकाओं की उपस्थिति में ध्वज वंदन करने के पश्चात प्राचार्य श्रीमती इंदरपाल कौर एवं निदेशक श्री देवेंद्र सिंह जी ने बच्चों की वर्चुअल असेंबली समारोह में भी शिरकत की। आयोजन भले ही वर्चुअल हुआ, किंतु बच्चों का उत्साह रियल रहा। बच्चों ने बढ़ चढ़कर राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत सांस्कृतिक कार्यक्रमों में हिस्सा लिया। वहीं 27 जनवरी से कॉमर्स संकाय के कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए प्रथम प्री बोर्ड परीक्षाएँ एवं कक्षा दसवीं के शेष विद्यार्थियों के लिए पोस्ट मिड टर्म का तृतीय एवं अंतिम चरण प्रारंभ हुआ। बोर्ड द्वारा प्राप्त निर्देशों के अनुसार जहाँ बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए दो प्री बोर्ड परीक्षाएँ अनिवार्य की गई हैं, वहीं आंतरिक मूल्यांकन हेतु post mid term project, practical एवं अन्य शैक्षणिक गतिविधियाँ भी अनिवार्य हैं। कक्षा दसवीं में प्रत्येक विषय हेतु 20 आंतरिक अंक निर्धारित हैं, जिन्हें वर्ष भर आयोजित होने वाली विविध जाँच परीक्षाओं एवं गतिविधियों में वितरित कर दिया जाता है, जिससे बच्चे का मूल्यांकन सतत एवं नियमित रूप से किया जा सके। गत सप्ताह कक्षा नवमीं एवं ग्यारहवीं में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के अभिभावकों के लिए विशेष शिक्षक पालक बैठक आयोजित की गई। जनवरी माह से ऑफलाइन कक्षाएँ प्रारंभ होने के पश्चात यह पहली शिक्षक पालक बैठक थी। बड़ी संख्या में अभिभावकों ने इसमें शिरकत की एवं बच्चे की शैक्षणिक प्रगति पर चर्चा करने के साथ साथ अन्य सभी प्रकार की शंकाओं एवं समस्याओं पर भी चर्चा की। जहाँ एक तरफ़ वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी ज़ोर शोर से हो रही है, वहीं बच्चे, वे बच्चे जो कि किसी कारणवश अर्धवार्षिक अथवा सीबीए परीक्षाओं में नहीं बैठ पाए थे, उनके लिए विशेष परीक्षाएँ आयोजित करने की रूपरेखा भी तैयार कर ली गई है। क्योंकि अंतिम फाइनल रिपोर्ट कार्ड में हर एक परीक्षा का निर्धारित वेटेज होता है, अतः हर एक विद्यार्थी का टेस्ट या लघु जाँच परीक्षाओं सहित सभी शैक्षणिक गतिविधियों में सम्मिलित होना अनिवार्य होता है।
कल संस्कृति विद्यालय द्वारा सभी कक्षाओं में वार्षिक परीक्षा की विस्तृत विस्तृत रूपरेखा की जानकारी देते हुए एक परिपत्र अर्थात सर्कुलर प्रकाशित किया गया है, जिसे सभी कक्षाओं के व्हाट्सएप ग्रुप्स के माध्यम से अभिभावकों के साथ शेयर किया जा चुका है। विद्यार्थियों एवं अभिभावकों से निवेदन है कि वे इस सर्कुलर को ध्यानपूर्वक पढ़ें। वार्षिक परीक्षा की तैयारी के साथ साथ सभी कक्षाओं में पाठ्यक्रम पुनरावृत्ति का कार्य ज़ोर शोर से जारी है। शिक्षक, विद्यालय एप्लीकेशन, व्हाट्सएप ग्रुप्स, लाइव कक्षाओं एवं ऑफलाइन कक्षाओं के माध्यम से पुनर्अध्यापन के कार्य में समर्पण एवं तन्मयता से लगे हुए हैं। जिससे कि सभी बच्चे अपनी वार्षिक परीक्षाएँ बिना किसी तनाव के दे सकें। संस्कृति विद्यालय द्वारा विद्यालय स्तर पर सभी परीक्षार्थियों के लिए वार्षिक परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्रवेश पत्र जारी करने का निर्णय लिया गया है। ये एडमिट कार्ड विद्यालय कार्यालय अथवा अपने कक्षा शिक्षकों से प्राप्त किए जा सकेंगे। कल अर्थात एक फरवरी से कक्षा नवमी एवं ग्यारहवीं की वार्षिक प्रायोगिक परीक्षाएँ प्रारंभ होने जा रही हैं। ये परीक्षाएँ नियमित कक्षाओं के समय पर ही आयोजित की जाएँगी। गौरतलब हो कि सभी विषयों में न्यूनतम 20 अंक प्रायोगिक अथवा आंतरिक परीक्षाओं के लिए निर्धारित किए गए हैं। ये परीक्षाएँ स्कॉलर्स विंग में ही आयोजित होंगी। पिछले दिनों ठंड बढ़ जाने के कारण ऑफलाइन कक्षाओं हेतु विद्यालय के समय में परिवर्तन किया गया है। कक्षा नवमी से बारहवीं तक की ऑफलाइन कक्षाएँ आधा घंटे देर से प्रारंभ होंगी। वहीं प्री बोर्ड परीक्षाओं के समय में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। अंत में एक बार पुनः सभी अभिभावक मित्रों से अनुरोध है कि वे अपने बच्चे का विद्यालय शुल्क समय पर जमा करें ताकि बच्चा तनाव रहित होकर वार्षिक परीक्षा में सम्मिलित हो सके। आज के लिए बस इतना ही। आइए लेते हैं एक साप्ताहिक विराम। पर जाने से पूर्व आप सभी का हृदय से आभार एवं विश्व कल्याण की वही प्रार्थना। सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोई। सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोई। यह अभिलाषा हम सब की भगवन पूरी होए। धन्यवाद मित्रों। शुभ रात्रि, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए।